Learners, molecular biology topics by mind map series का आज ये चौथा सीरीज़ है और इस सीरीज़ में हम बात करेंगे RNA as a genetic material. जी हाँ, हम सब जानते हैं आज की RNA जो है वो as a genetic material present होता है वायरसेस में। तो हम सब जानते हैं कि वायरसेस में दो तरह के जेनेटिक मटेरियल होते हैं, या तो कभी RNA होता है या तो कभी डीएनए होता है। तो RNA as a DNA as a genetic material कैसे प्रूव हुआ ये तो हम सब ने देखा है। तो अब RNA जेनेटिक मटेरियल कैसे प्रूव हुआ वो देखेंगे। RNA जेनेटिक मटेरियल कैसे प्रूव हुआ ये सबसे पहले देखा गया टोबैको मोजेक वायरस में, ठीक है। तो जो टोबैको मोजेक वायरस था, पहले उसके बारे में जान लेते हैं कि वो कैसा होता है, ठीक है। तो फिर आगे देखते हैं कि वो एक्सपेरिमेंट कौन सा था जिससे ये प्रूव हुआ। तो टोबैको मोजेक वायरस बेसिकली होता क्या है, वो रॉड लाइक वायरस होता है, rod like hollow rod like virus है, ठीक है। इसका जो हॉलो कैविटी होता है इसके अंदर ही इसका RNA जो होता है सिंगल स्ट्रैंडेड RNA वो कैप्चर्ड होता है, ठीक है। और ये सराउंडेड होता है कैप्सोमियर से, इसको बोलते हैं, ये जो छोटे छोटे स्मॉल यूनिट दिख रहे हैं उनको बोलते हैं कैप्सोमियर। अब इन्हीं कैप्सोमियर से मिला के इनका प्रोटीन कोट बनता है, ठीक है। तो ये जो प्रोटीन कोट होता है, प्रोटीन कोट लिए हुए उसका पूरा जो आउटर डायमीटर होता है वो 18 नैनोमीटर होता है, और जो प्रोटीन कोट के को छोड़ के ये हॉलो कैविटी होती है उस हॉलो कैविटी का डायमीटर होता है 4 नैनोमीटर, ठीक है, 4 नैनोमीटर होता है। और इस रॉड लाइक वायरस का जो लेंथ होता है वो होता है 300 नैनोमीटर, ठीक। तो इस इनके अंदर एक सिंगल स्ट्रैंडेड RNA मॉलिक्यूल होता है। तो अब देखते हैं कि टीएमवी वायरस में कैसे प्रूव हुआ था RNA as a genetic material. जैसा कि हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पे दो तरह के स्ट्रेन लिए थे। फ्रैंकल, कॉनरेड एंड सिंगर ने 1957 में दो तरह के टीएमवी स्ट्रेन सेलेक्ट किए। पहला स्ट्रेन था स्ट्रेन ए, स्ट्रेन बी, उनको नाम दे दिया हमने, ठीक है। तो इन दोनों में क्योंकि हम जानते हैं कि टीएमवी जो है वो RNA और प्रोटीन से मिलके बना है, ठीक है। तो अब ये टीएमवी जब इन्फेक्ट कराया जाता था किसी लीफ पे, टोबैको लीफ पे, तो स्ट्रेन ए वाला जो था वो मॉटलिंग के सिम्टम्स क्रिएट करता था और जो स्ट्रेन बी वाला था वो रिंकल लीव्स क्रिएट करता था टोबैको लीव्स में, ठीक है। तो स्ट्रेन बी रिंकल क्रिएट करता था और स्ट्रेन ए मॉटलिंग क्रिएट करता था। अब क्या है कि फ्रैंकल, कॉनरेड एंड सिंगर ने क्या किया था, उन्होंने स्ट्रेन ए और स्ट्रेन बी दोनों के RNA और प्रोटीन को अलग अलग किया, ठीक है। उन्होंने RNA को अलग रखा और प्रोटीन को अलग डिग्रेड कर दिया, दोनों को अलग अलग कर दिया। अब उन्होंने एक हाइब्रिड टीएमवी बनाया। हाइब्रिड टीएमवी कैसे बना, हाइब्रिड टीएमवी बना स्ट्रेन ए के आरएनए को स्ट्रेन बी के प्रोटीन के साथ मिक्स करके, ठीक है। आप देख रहे होंगे स्ट्रेन ए का आरएनए है, स्ट्रेन बी का प्रोटीन है, ठीक है। ऐसे ही स्ट्रेन बी का आरएनए है और स्ट्रेन ए का प्रोटीन है, इसको मिला के बना हाइब्रिड टीएमवी, ठीक है। अब इन हाइब्रिड टीएमवी को जब इन्फेक्ट किया गया तो ये देखा गया कि जिस हाइब्रिड टीएमवी में स्ट्रेन ए का आरएनए था उसने स्ट्रेन ए के सिम्टम्स जनरेट किए, ठीक है। स्ट्रेन ए के सिम्टम्स जनरेट किए, इससे मतलब क्या है कि उसने मॉटलिंग क्रिएट की, उसने मॉटलिंग जनरेट की लीव्स में, ठीक है। जब इसी तरह स्ट्रेन बी का जो आरएनए कंटेन करता था, जो हाइब्रिड डीएनए स्ट्रेन बी का आरएनए कंटेन करता था, उसने क्या क्रिएट किया, रिंकल क्रिएट किया। तो इससे ये कंक्लूजन निकला कि जो ये कैरेक्टर्स को कैरी कर रहा है, जो इन्फेक्शन के कैरेक्टर्स को कैरी कर रहा है नेक्स्ट हाइब्रिड टीएमवी में, वो कौन है, वो है आरएनए, प्रोटीन नहीं है। क्योंकि अगर प्रोटीन होता तो ये जो हाइब्रिड है ये ये वाला बी का कैरेक्टर दिखाता और ये वाला ए का कैरेक्टर दिखाता है ना। तो प्रोटीन तो नहीं है, आरएनए ही है वो मटेरियल जो टीएमवी में इन्फेक्शन के सिम्टम को कैरी कर रहा है, ठीक है। तो अब एक बार और देख लेते हैं इसको। अब इस वाले डायग्राम में आप देख पा रहे होंगे दो स्ट्रेन है, एक पिंक कलर से है और एक ब्लू कलर का है, ठीक है। एक टाइम टाइप एम दिखा रहा है, एक कॉमन टाइप दिखा रहा है, ठीक है। अब इस नेक्स्ट स्टेप में क्या किया गया है कि ये दोनों के प्रोटीन, ये कैप्सोमियर्स अलग कर दिए गए हैं और ये आरएनए अलग कर दिया गया है, ठीक है। तो ये ये इस तरह से है ना, अलग कर दिया गया। और फिर इनने एक हाइब्रिड टीएमवी जनरेट किया है, कैसे, ये ब्लू वाले स्ट्रेन का आरएनए, ठीक है, और पिंक वाले स्ट्रेन का कैप्सोमियर, ठीक। तो ये एक हाइब्रिड टीएमवी जनरेट किया। लेकिन जब इन्फेक्शन कराया इस टोबैको लिप्स में, जब इन्फेक्शन कराया इस टोबैको लिप्स में, तो क्या जनरेट हुआ, वो जनरेट हुआ स्ट्रेन ए। स्ट्रेन ए कैसे कि ये जो ब्लू वाला आरएनए है तो इसने ब्लू वाले ही कोड्स जनरेट किए हैं ना। तो इस तरह से हम ये देख पा रहे हैं कि आरएनए जो है उसने इन्फेक्शन इन्फेक्शन को कैरी किया हाइब्रिड टीआरएनए तक में, है ना। तो ये प्रूव हुआ कि आरएनए ही जो है वो इस वायरस में, इस टीएमवी वायरस में Genetic Material है। तो ये डेमोन्स्ट्रेट हुआ था 1957 में और ये किया गया था टोबैको प्लांट और टोबैको मोजेक वायरस पे, ठीक है। और इसको कंडक्ट किया था इस एक्सपेरिमेंट को फ्रैंकल कॉनरेड एंड सिंगर ने, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये RNA as a genetic material समझ में आ गया होगा और thank you for watching.